सब को प्रभु येशु मसी के नाम में जै मसी के दोस्तों एक वार फिट से स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में मेरे मसी भाय और बहनों आज हम बात करेंगे सेक्स के बिसे में जिने सारे रिक्षमंद कहा जाता है According to the Bible, सेक्स इस रौंग और राइट Bible के नुसार सेक्स करना गलत है या सही है इसके बिसे में आज हम बात करेंगे तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि Sex is a gift given by God Sex एक gift है जो सभी प्रानियों को चाहे वो मनुष्य हो या जीब जन्तु हो या जानवर हो परमेश्वर के द्वारा दिया गया एक उफार था पर बाइवल इसके बिशे में क्या कहती है आए हम बचन से जानते हैं उत्पती एक के 28 में हम पढ़ते हैं जहां लिखा है और परमेश्वर ने उनको आसीज दी और उनसे कहा फुलो फलो और पिर्थबी पर भर जाओ मेरे भाईयों और बेहनों परमेश्वर ने आदम और हब्बा की स्रिष्टी की तब परमेश्वर ने आदम से कहा फुलो फलो और पिर्थबी पर भर जाओ तो परमेश्वर की अपेक्षा के नुशार या कैसे होना था अवसे ही एक लेंगिक शंबंध अस्थापित करने के द्वारा जब तक सारीरिक शंबंध नर और मादा जाती के वीच नहीं होगा तब तक उसे बच्चे भी नहीं होंगे और वो पिर्थवी पर नहीं बढ़ सकते हैं परमेश्वर ने लेंगिक करिया यानि सेक्स की रचना किया और उसने मनुस्थ को कहा कि वा उसका उपयोग करें बाइवल उत्पती 31 में लिखा है तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सब को देखा तो क्या देखा कि वा बहुत ही अच्छा है तो ध्यान्द जीए कि इस वचन में लिखा है बहुत ही अच्छा है जब परमेश्वर ने यह सब्द कहा कि बहुत ही अच्छा है तो ये सब्द परमेश्वर ने कब कहा जब परमेश्वर ने अच्छा दिन में सारी स्रिष्टी की रचना कर लिया था और अंत में परमेश्वर ने कहा बहुत ही अच्छा है तो इस वचन से पहले परमेश्वर ने क्या कहा था फुलो फुलो और धर्ती पर भर जाओ तो हम देख सकते हैं कि स्रिष्टी में मनुष में रखा लेंगिक काम यानि सेक्स शामिल था तो मेरे मसी भाई और बहनों बिवा में लेंगिक काम यानि सेक्स करना एक ऐसी बात है जिसे परमेश्वर ने बहुत ही अच्छा कहा है सेक्स बिवा के अंदर बहुत अच्छा है लेकिन बिवा के बाहर या बिवा से पहले सेक्स करना ये बहुत गलत है ऐसे बहुत से मसी भाई और बहान हैं जो बिवा के अंदर भी लेंगिक समंद को यानि सेक्चुल रिलेसंसिप को बहुत बुरा समझते हैं क्योंकि वे सोचते हैं कि अगर वे बिवा नहीं करेंगे तो जादा पवित्र हो जाएंगे गरता हूँ कि आज आपने इस वचन के द्वाराइसी सपया होंगे और जान चुके होंगे कि सेक्स करना बिवा के अंदर ठीक है लेकिन बिवा के पहले और बिवा के बाहर यानि अपने पतनी को छोड़ कर दुसरे इस्तरियों के साथ सेक्चूल रिसंसी बनाना बहुत बुरा है और बायवल क्या काती है इबरानियों 13 के चार में बिवा सब में आदर की बात समझी जाए और बिवा बिचाओना निसकलंक रहे क्योंकि परमेश्वर बैविचारियों और परिस्तरी गामियों का न्याय करेगा वे लोग जो साधी से पहले और साधी के बाद किसी दूसरे इस्तरी से सेक्चूल रिलेसंसी बनाते हैं या सारिडिक शमंद बनाते हैं न्याय के दीन परमेश्वर के सामने वे लोग खड़े होंगे और परमेश्वर उसका न्याय करेगा सो मेरे मसी भाय और बहनों ये हो सकता है कि आप एक जवान मसी भाई हो और मसी में आने के बाद भी आपने किसी लड़की के साथ सेक्चूर डिलिसंसी बनाया हो ये हो सकता है कि आप एक जवान मसी बहने हो और मसी में आने के बाद भी आपने किसी जवान लड़के के साथ सेक्चुर डिलिसन सी बनाया हो और आज आप यह महशूस करते हो कि मैंने परमेश्वर के बृद में बहुत बड़ा पाप कर दिया अब मेरा क्या होगा और अपने आपको दोसी भापना में जिन्दगी जी रहे हो तो शुनिए परमेश्वर आज भी आपसे प्यार करता है वो चाहता है कि आप पूरी इमानदारी के साथ उसके पास लौट आएं और अपने पापों को पूरी इमांदारी के साथ मान ले और उस पाप से पश्चाताब करे और बुरे मारगों से फिर जाए तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए जैमसी की ऐसे अनेक वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को लाइक जरुर करें धन्यवाद